हेलो एवरीवन, मैं S K Singh medical admission counsellor. NEET PG 2023 का लगभग मैक्सिमम स्टेट है जो अपना notification day by day release कर रहे हैं। ऐसे में सिक्स स्टेट हैं जो अपना रजिस्ट्रेशन यानी कि काउंसलिंग शेड्यूल है वो पब्लिकली पब्लिश कर दिए हैं। रजिस्ट्रेशन कुछ स्टेट का ऑनगोइंग है। ऐसे में आज तेलंगाना स्टेट की तरफ से नोटिफिकेशन आया है, काउंसलिंग शेड्यूल आया है। इसमें आपको कॉम्पिटेंट अथॉरिटी कोटे के सीटों के लिए यानी कि गवर्नमेंट कॉलेज के गवर्नमेंट सीट और प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के अंदर जो ए कैट की सीट होती है गवर्नमेंट सीट, इस सीटों के लिए आपको ये काउंसलिंग शेड्यूल आया है। मैनेजमेंट कोटे के सीट के लिए अगर बात किया जाए और एनआरआई कोटे के सीट के लिए, जिसको प्राइवेट कॉलेज के अंदर बी कैट के सीट बोलते हैं और सी कैट के सीट, जिसको B cat in the sense management quota, C cat in the sense NRI quota, इसके लिए अलग से फॉर्म आएगा, अलग से रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो ये जो आया है ये आपको प्योर गवर्नमेंट सीट के लिए और प्राइवेट कॉलेज के अंदर जो गवर्नमेंट सीट होता है उसके लिए, इसके लिए वही स्टूडेंट एलिजिबल होंगे जिनका एमबीबीएस तेलंगाना से हो या फिर जिनका तेलंगाना का डोमिसाइल है। इन दो ही कंडीशन में आप एलिजिबल हो सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया हुआ है जिसे आप एक बार ज़रूर रीड करें। मैं आपको सभी स्टेट के बारे में बताऊंगा कि कौन-कौन सा स्टेट का रजिस्ट्रेशन प्रोसेस चल रहे हैं, कौन-कौन से स्टेट का रजिस्ट्रेशन ओपन होने वाला है और साथ में mcc counselling के बारे में डिस्क्राइब करूंगा। इसके साथ साथ आपको बताऊंगा पॉसिबिलिटी स्टेट आपके क्या हो सकती है जहां आपको चांसेस काफ़ी ज़्यादा होगा। और यदि आपको काउंसलिंग चाहिए, काउंसलिंग गाइडेंस चाहिए, Admission चाहिए तो इसके लिए आप चाहे तो कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो का स्क्रीन या फिर डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है, आप चाहें तो आप हमारे एक्सपर्ट से मिल सकते हैं। यदि आपका स्कोर कम है, एनआरआई कोटे, मैनेजमेंट कोटा या फिर जिस भी कोटा से सीट लेना है आप समझ नहीं पा रहे हैं, या फिर स्कोर अच्छा है, गवर्नमेंट सीट चाहिए, आप अच्छे से काउंसलिंग अप्रोच नहीं कर रहे हैं, इसके लिए आप हमारे एक्सपर्ट को हायर कर सकते हैं। इसके लिए पे करके कुछ अमाउंट आपको, अ, सब्सक्रिप्शन लेना होगा। तो यहाँ पे आपको हम बता दें, सबसे पहले तेलंगाना स्टेट का, तेलंगाना वैसे गवर्नमेंट सीट के लिए सिर्फ डोमिसाइल और एमबीबीएस स्टूडेंट को, को एलिजिबल किया है कॉम्पिटेंट अथॉरिटी कोटे के लिए, गवर्नमेंट सीटों के लिए। इसके लिए जो ऑफिशियल वेबसाइट है जहां आपको जाकर रजिस्ट्रेशन करना होगा, W W W dot T S P G med dot T S C H E dot in पर जाकर रजिस्ट्रेशन करना होगा। इसका रजिस्ट्रेशन का डेट है tenth July twenty twenty three to seventeenth July twenty twenty three तक ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस चलेगा। ऑनलाइन यहाँ पे डॉक्यूमेंट भी अपलोड करना होगा। इसके लिए इसी डेट में आपको ऑनलाइन डॉक्यूमेंट भी, अ, अपलोड करना होगा। एलिजिबल वही स्टूडेंट होंगे जो NEET PG 2023 के एग्ज़ाम में क्वालिफाई कर चुके हैं, जो क्वालिफाइंग मार्क्स है, क्वालिफाइंग कटऑफ है, उससे एलिजिबल हैं, तो वही स्टूडेंट एलिजिबल होंगे जो कट ऑफ स्कोर से कट ऑफ स्कोर को क्रॉस कर चुके हैं। और वैसे स्टूडेंट जो candidate should have passed MBBS equivalent degree examination from a medical institutes recognized by the Medical Council of India। इसके बाद, आ, जिनके पास रिकॉग्नाइज मेडिकल डिग्री है जो कि स्टेट मेडिकल काउंसिल या फिर, आ, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया से जो रिकॉग्नाइज है, वही स्टूडेंट एलिजिबल होंगे।
और वैसे स्टूडेंट एलिजिबल नहीं होंगे जिनका डोमिसाइल और एमबीबीएस तेलंगाना से नहीं है, वो स्टूडेंट एलिजिबल नहीं होंगे। इसके बाद यहाँ पे कुछ पॉइंट दिया हुआ है, इंटर्नशिप कंप्लीशन सर्टिफिकेट का दिया है कि आपको इलेवेंथ अगस्त 2023 का डेट होना चाहिए, इससे पहले का होना चाहिए या फिर इस डेट तक होना चाहिए। इसके बाद आपको एक और पॉइंट यहाँ पे मेंशन किया गया है, इन सर्विस के लिए आपको 30 जून 2023 तक का आपका डेट दिया हुआ है इन, इन सर्विस कैंडिडेट के लिए, जो कि in, in case of in service candidate government service result shall be calculated as on 30 June 2023। इस तरीके से आपको कुछ जो डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड हैं जिसको आपको अपलोड करना होगा, जो भी आपको डॉक्यूमेंट होंगे उसे आपको अपलोड करना होगा। इससे पहले आपको रजिस्ट्रेशन फ़ी पेमेंट करना होगा, यहाँ पे कोई सिक्योरिटी डिपॉजिट नहीं करना है। रजिस्ट्रेशन अमाउंट जो है ओसी और बीसी के लिए यानी कि जनरल और ओबीसी के लिए 5500 रुपीज़ है और एससी एसटी के लिए आपको 5000 रुपीज़ आपको चार्ज की जाती है, जिसको आप net banking, credit card, debit card के थ्रू ऑनलाइन आप पे करके आप आगे प्रोसीड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे अगला जो दिया हुआ है एमबीबीएस, यहाँ पे आपको दिया हुआ है अगला पॉइंट फॉलोइंग डॉक्यूमेंट्स, जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होंगे आपको वो passing passport size photo, admit card या फिर जिसको बोल सकते हैं rank card, original provisional degree certificate, Aadhaar card, study certificate जो from MBBS to MBBS first year से फाइनल ईयर तक का। इसके बाद graduated completed from Siddhartha medical college Vijayawada, study certificate from six class to inter intermediate. इसके बाद दिया हुआ है अगला पॉइंट लेटेस्ट कैटेगरी सर्टिफिकेट, यानी कि सिक्स मंथ से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। माइनॉरिटी सर्टिफिकेट भी आपको कंपलसरी होगा जो किसी पर्टिकुलर माइनॉरिटी से बिलोंग करते हैं। इसके बाद लेटेस्ट सर्विस सर्टिफिकेट होना चाहिए जो कि टेंथ जुलाई से पहले का बना हो या टेंथ जुलाई तक बना हो। इसके बाद इंटर्नशिप कंप्लीशन सर्टिफिकेट होना चाहिए जो कि इलेवेंथ अगस्त तक का बना हुआ हो या फिर इससे पहले बना हो। Permanent medical council certificate, registration certificate. इसके बाद आपको post post graduation medical diploma certificate, photo identity proof या फिर आपको टेन ईयर का अगर रेसिडेंशियल प्रूफ है तो आप आंध्रा तेलंगाना में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, या फिर एमबीबीएस आपका वहाँ से है तो visit website through computer with intern connection for fill the application form, fill in all the details in the online application form and upload the document with are mandatory, यानी कि डॉक्यूमेंट जो है वो आपको अपलोड करना मैंडेटरी है। इसके बाद आपको फिजिकली हैंडीकेप का अगर है तो इसका भी सर्टिफिकेट आपको मेडिकल बोर्ड से आपको बना के रखना होगा।
और वो भी आपको अपलोड करना होगा। सारे डॉक्यूमेंट आपको ओरिजिनल होना चाहिए। इसके साथ साथ आगे और भी जो दिया हुआ है पॉइंट, इस पॉइंट को आप खुद से आप रीड कर सकते हैं। इसके साथ मैं अब, अब आगे नेक्स्ट स्टेट पे बढ़ता हूँ। इसी के साथ साथ आंध्र प्रदेश का भी नोटिफिकेशन दो चार दिन के अंदर आने वाला है। और भी कुछ स्टेट है जिनका नोटिफिकेशन आ जाएगा, लेकिन अभी तक का सिक्स ऐसा स्टेट है जिसका काउंसलिंग शेड्यूल आ चुका है। रिजल्ट तो और चॉइस फिलिंग होगा वो बाद में होगा, रिजल्ट mcc के राउंड वन के बाद ही आएंगे, लेकिन अभी जो प्रोसेस है वो सभी स्टेट के द्वारा की जा रही है, मैक्सिमम स्टेट की तरफ से, क्योंकि इनको अभी से रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को ओके कर लेते हैं तो इनके पास सिर्फ चॉइस फिलिंग का करना होगा, चॉइस फिलिंग का फैसिलिटी को एक्टिव करना होगा। और जैसे ही आपको चॉइस फिलिंग करेंगे within two to five days के अंदर आपका रिजल्ट भी आ जाएगा। यानी कि काउंसलिंग का जो प्रक्रिया है वो काफ़ी फास्टली होने वाला है। इसलिए आप लोग ध्यान दीजिए कि काउंसलिंग के लिए बिल्कुल अलर्ट रहें, कहीं जाइए मत। बहुत सारे स्टूडेंट को फ़ोन आ रहा था कि कुछ स्टूडेंट आउट ऑफ इंडिया जा रहे हैं, कुछ स्टूडेंट इंडिया में ही कई टूरिस्ट प्लेस पे घूमने जा रहे हैं। ऐसे कंडीशन में आपको नुकसानात हो सकते हैं। मैं बता दूं कि तेलंगाना का आज registration window open, sorry counselling schedule आया है, तमिलनाडु का ऑनगोइंग है, केरला का ऑनगोइंग है, गुजरात का कंप्लीट हो चुका है, पंजाब का कंप्लीट हो चुका है, पौंडीचेरी का कंप्लीट हो चुका है, पौंडीचेरी का चॉइस फिलिंग भी कंप्लीट हो चुका है। इसको mcc के राउंड टू के बाद सीधा रिजल्ट आएगा। इसके साथ साथ आपका सिक्किम मणिपाल का भी कंप्लीट हो चुका है रजिस्ट्रेशन विंडो। हो सकता है इन लोग फिर से एक बार रजिस्ट्रेशन विंडो को ओपन करें, लेकिन चांसेस कम है। हो सकता है सीधा मॉपअप राउंड में ओपन करेंगे। कुछ स्टेट होते हैं वो सीधा मॉपअप में करते हैं, राउंड वन के बाद सीधा मॉपअप। कुछ स्टेट होते हैं हर राउंड में रजिस्ट्रेशन पोर्टल को ओपन करते हैं। तो यहाँ पे mcc की बात की जाए तो mcc का आपको पंद्रह तारीख से, अभी से पंद्रह तारीख के बीच में कभी भी नोटिफिकेशन आ सकता है रिगार्डिंग NEET PG 2023 counselling. तो आप लोग बने रहें, सारा डॉक्यूमेंट्स को रेडी करके रखें, अदरवाइज नुकसान होंगे। सारा सिस्टमेटिक जो आपका फंड है, जो भी आपका डॉक्यूमेंटेशन है, उसे आप रेडी करके रखें। जैसे ही आपका स्टेट का, जिस जिस स्टेट का आपने फॉर्म भरना है, रजिस्ट्रेशन करना है, तो सारे डॉक्यूमेंट आपके पास होंगे, तो आप अपना जल्दी जल्दी सारे प्रोसेस को कर सकते हैं। जिनको प्राइवेट में जाना है, एनआरआई के थ्रू जाना है, तो आप प्राइवेट के लिए फ़ंड को आप एकत्रित कर ले, फंड को आप अरेंज करें, एनआरआई डॉक्यूमेंटेशन को अरेंज करें, क्योंकि आपको जैसे ही mcc का काउंसलिंग शेड्यूल आएगा या फिर पार्टिकुलर स्टेट का आएगा, तो अगर आपको एनआरआई कोटे से <clears throat> Admission लेना है तो एनआरआई का आपका डॉक्यूमेंट को अपलोड करना होगा। इसके लिए एनआरआई mcc के अगर काउंसलिंग होगा तो एडीजीएमई को भी आपको काउंसलिंग से पहले डॉक्यूमेंटेशन करना होता है, डॉक्यूमेंट को वेरिफिकेशन कराना होता है। अगर आपके पास अगर राउंड वन में अवेलेबल नहीं है तो फिर आप राउंड टू में कर सकते हैं। वैसे राउंड वन में पॉसिबिलिटी अच्छे अच्छे कॉलेज की आपके पास होती है। जी हाँ दोस्तों, बाकी के वीडियो में इतना ही, आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.